आज हमारे पास unit number 8 exercise 8.1 से पहले देखें पहला सवाल मेरे पास मुझूद है eliminate A from the following equation by substitution method अब यह substitution method क्या होता है यह discuss करेंगे इस वीडियो में तो आप देखना सबसे पहला हमारे पास part दिया हुआ है part 1 है जिसमें 2 equations है 2A plus 3B minus 5 equal to 0 A minus 2B plus 1 equal to 0 मैंने क्या करना है इन दोनों equation को सबसे पहले नाम देना है कि यह equation 1 है और यह equation number 2 है अब मैंने करना क्या है सवाल में मुझूद है na eliminate A by substitution method from the following equation यानि मैंने A को eliminate करना है eliminate का मतलब होता है यानि equation से A को हटाना है कि उसमें A मौझूद ना हो जो मेरे पास equation बने उसमें A मौझूद ना हो मैंने क्या करना है equation number 2 अगर मैं देखो equation number 2 मेरे पास easy ज्यादा है equation 1 के बनिस्वत आप देखो उसके साथ 2 मौझूद है multiply हो रहा है और यहाँ पर क्या है A की value single है सबसे पहले तो मैंने देखना है कि कौन सी equation easy ज्यादा है तो equation 2 मेरे पास easy है A minus 2 B plus 1 equal to 0 मैंने क्या लिका है आपर from equation number 2 equation number 2 क्या है मेरे पास A minus 2 B plus 1 equal to 0 अब A equal to यह जो बकिया value है ना minus 2 B plus 1 यह equal के इस तरव ले लूँगा मैं A equal to minus का 2 B था equal के यहाँ आ जाएगा तो अपनी sign change कर देगा plus का 2 B हो जाएगा plus का 1 था equal के यहाँ आ गया तो क्या हो जाएगा minus का 1 तो A equal to 2 B minus 1 इसको मैंने क्या किया equation number 3 का नाम दे दिया अब मैंने just क्या करना है मैं देखूंगा कि मैंने जो equation number 3 बनाई है यह कौन सी equation से बनी है मेरे पास equation number 2 से तो simply अब जब equation number 3 को मैं put करूंगा तो equation number 2 में दुबारा put नहीं करूंगा बलके इसको different equation में put करूंगा यानि equation number 1 में put करूँगा मैंने याँ पर यही लिखा put equation 3 in equation number 1 क्योंकि जिस equation से मैंने ये equation बनाई है उस equation में इसको put नहीं कर सकता तो simply क्या करूँगा इसको another different equation में put करूँगा जैसे मैंने equation number 2 से equation number 3 बनाई यानि एक ही value find out की अब इसको मैं क्या करूँगा equation number 1 में put करूँगा देखे मैंने equation number 3 को क्या कर दिया equation number 1 में put कर दिया तो equation 1 में पास क्या है 2A plus 3B minus 5 equal to 0 एक ही जगा क्या put कर दूँगा एक ही value put कर लूँगा तो मैंने लिका 2A ये पूरी की पूरी value मेरे पास क्या है A, A की जगा मेंने सिर्फ A की value put कर ली plus 3B minus 5 equal to 0 अब इसको multiply कर लो plus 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 2 multiply to 4 B as it is आ जाएगा plus minus minus 2 ones are 2 plus 3B minus 5 equal to 0 as it is में उतार दूँगा अब आप देखो plus का 4B और plus का 3B plus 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 होते हैं मेरे पास तो 4B और 3B क्या हो जाएंगे 7B और यहाँ पर देखो minus का 2 minus का 5 minus minus भी plus होते हैं और sign कौन सी लगएगा जो बड़ी value का sign होगा यानि minus minus का 5 minus की sign लगी और minus minus plus तो 2 plus 5 क्या हो जाते हैं 7 equal to 0 अगर आप देखो इस equation में आपको A कहीं पर भी नजर नहीं आ रहा है क्योंकि हमने क्या कर दिया A को eliminate कर दिया यानि A मौजूद ही नहीं है इस equation में required equation है अगर आप देखो इसमें कहीं भी A मौजूद नहीं है हमने क्या कर दिया A को eliminate कर दिया यही substitution method के लाता है कि आप किसी भी एक equation से किसी भी दूसरी equation में उसकी value put कर लो यह substitution method के लाता है अब मेरे पास दूसरा सवाल है यानि कुछ्टर नमर वन का दूसरा part है equation मेरे पास पिर यहाँ पर दो equation मौजूद है 4 A plus 3 B plus 8 equal to 0 A plus 5 B minus 2 equal to 0 मैंने क्या कर देना पहले step जिस तरह हमने पहले सवाल किया पहले सवाल का पहला part किया यह भी पहले सवाल है और इसका दूसरा part है इसमें भी हमने क्या करना है A को eliminate करना है substitution method से तो हमने पहले सबसे पहले सको क्या कर दिया equations को नाम दे दिया कि यह equation 1 है और यह equation number 2 है अब पिछले सवाल की तरह यहां भी देखना कि जहां पर आपके पास A क्या हो single हो उस equation को क्या करना simplify करना ज्यादा असान होगा आपके लिए तो मैंने क्या कर दिया यहां पर लिखा कि from equation number 2 equation 2 में देखे A single है A plus 5 B minus 2 equal to 0 अब मैंने क्या किया A को यही पर रहने दिया और plus का 5 B minus 2 को equal के इस तरव ले आया यह बात ज़रा गोर से सुनना यह equal के इस तरव आ जाएगी और equal के इस तरव आते साथ ही अपने sign B चेंज कर देगी तो आप देखो A तो यही पर मौजूद है A equal to plus का 5 B था ना यहाँ पर आके क्या हो जाएगा minus का 5 B minus का 2 था यहाँ पर आ जाएगा equal के इस तरव तो plus का हो जाएगा positive और मैंने इसको arranged form में लिख दिया यानि 2 positive value पहले लिख दी और जो minus की value थी उमेने बाद में लिख दी negative value को मैं बाद में लिख चुका हूँ इसी को मैंने equation number 3 का नाम दे दिया क्योंकि मेरे पास क्या हो गया A find out हो गया है अब आप देखना है मैंने क्या किया put equation number 3 in equation number 1 अगर आप देखो मैंने equation number 3 किस से बनाई थी equation number 2 से तो अब put किस में करूँगा equation number 1 में अगर दुबारा equation number 2 में put कर दिया मैंने तो ये wrong हो जाएगा ये rule के मताबिक ठीक नहीं होगा मैंने आप पर ये लिखा put equation 3 in equation number 1 equation 1 क्या है मेरे पास 4A तो मैंने लिखा 4A A की जग़ा A की value put कर ली plus 3B plus 8 equal to 0 अब देखें याँपर multiply कर ले 4 2s are 8 plus minus minus 4 5s are 20 B as it is आ जाएगा plus 3B plus 8 equal to 0 अब आप देखें minus का 20 में से क्या कर लो plus का 3B निकाल लो याई बड़ी value का sign लगा लो ठीक है और बड़ी value का sign लगाने के बाद बड़ी value में से चोटी value का minus कर लो 20 में से क्या कर लिए मैंने 3 minus कर लिए तो क्या आगा है मेरे पास 70 और B as it is यहाँ देखो यह भी plus का है और यह भी plus का है plus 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 तो 8 plus 8 जीन हो जाता है यह मेरी required equation है अब आप देखो इस equation में आपको कहीं भी A की नजर नहीं आ रहा है क्योंकि यहाँ पर हमने क्या कर दिया A को eliminate कर दिया और यह हमारी required equation है सवाल के मताबिक उसने यही कहा था कि eliminate A by substitution method from the following equation नीचे दिये गए जितने भी equation ले उसमें से A की value को क्या कर दो eliminate कर दो अब हमारे पास तिसरा पार्ट है तिसरा पार्ट क्या कहता है तिसरा पार्ट में देंगे दो equation फिर हमारे पास मुझूद है हमने सबसे पहले equations को नाम देना है मैंने इसको equation one और equation number two का नाम दे दिया अब जियादा जो easy equation है मेरे पास वो this bar क्या है हमारे पास equation number one मैंने क्या लिखा आपर from equation number one equation one क्या है आपास a minus 2x plus 1 equal to 0 तो a को यहीं पर छोड़ दो और minus का 2x plus 1 equal के उस तरव ले जाओ जब आप equal के इस तरव ले आओगे इसको तो यह minus का 2x positive हो जाएगा और यह plus का 1 क्या हो जाएगा? negative हो जाएगा यह क्या हो जाएगा? आपके पास equation number 3 यह आपके पास क्या हो जाएगा? equation number 3 हो जाएगा क्या आपने क्या कर दिया? एक ही value को find out कर लिया अब आप क्या करोगे? दुबारा value कोगे put equation number 3 in equation number 2 इस बार हमने equation number 3 किस से बनाई थी? equation number 3 हमने क्या बनाई थी? equation number 1 से बनाई थी तो अब put किसमें करेंगे equation number 2 में put करेंगे तो मैंने यहाँ पर लिखा कि 3a plus x minus 3 equal to 0 क्योंकि मेरे पास यह equation number 2 तो एक ही जगा मैंने just एक ही value put कर लिए अब इसको multiply कर लो 3 to the 6x as it is plus minus minus 3 1 to the 3 plus x minus 3 equal to 0 अब इसको simplify कर लो 6x positive है और यह x भी positive है प्लस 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 तो 6 और 1 क्या हो गए 7x और यहाँ पर देखना बड़ी value कोई भी नहीं है जब same values होती है तो किसी भी value का sign लगा लो और देखना minus minus प्लस तो 3 plus 3 6 equal to 0 यह मेरे पास required equation आ गई है जिसमें मेरे पास A मौजूद नहीं है eliminate हो चुका है A चोता सवाल है और चोते सवाल में मेरे पास फिर दो equation है दो equations को नाम दे देने हैं सबसे पहले इस बार में देखना equation number 1 क्यों नहीं ले रहा हो हलाके मेरे पास यह single भी है इसके खास reason है मैं भी आपको last में इस सवाल के last में आपको बता दूँगा कि मैं इसमें equation number 1 क्यों नहीं ले रहा हो हलाके मेरे पास equation number 1 में क्या है A single है सिर्वो सिर्व उसके ओपर square है और square की वज़़ा से मैं equation number 1 को नहीं ले रहा उसकी खास वज़ा है मैं भी आपको बता देता हूँ सबसे पहले आपने equation number 2 ली from equation number 2 क्या है A P equal to 0 या माइनस का Q और आप देखें मुझे A की वेल्यो चाहिए eliminate करना है ना A को तो P क्या हो रहा है याँ पर multiply हो रहा है मैंने याँ पर इसको क्या कर दिया? divide कर दिया और इसी को क्या कर दिया? equation number 3 का नाम दे दिया अब क्या किया? मैंने equation number 3 के बनाने के बाद equation number 3 को मैंने क्या कर दिया? equation number 1 में put कर दिया मैंने लिखा put equation number 3 in equation number 1 क्योंकि मैं substitution method कर रहा हूँ और substitution method का मतलब ही होता है कि किसी एक equation से value निकालना और किसी दूसरी equation में value put कर देना अगरी तरह मैंने equation number 3 किस से बनाई थी? इस सवाल में equation number 2 से बनाई थी इस वज़े से मैं इसको अभी क्या पूट करूँगा equation number 1 में पूट करूँगा equation 3 मेरे पास क्या है a square plus y equal to 0 तो a की जगा a की value put करूँगा minus q upon p square plus y equal to 0 अब देखो square जब भी पड़ेगा bracket के अंदर minus का sign हो वो chain हो जाएगा minus minus plus और ये square q पर भी पड़ेगा और ये square p पर भी पड़ेगा plus y equal to 0 as it is अब यहाँ पर आप देखे कि यहाँ पर इसके नीचे कुछ नहीं है तो one है y के नीचे कुछ नहीं है तो one है हम consider करते हैं कि कुछ नहीं ये तो one है तो आप देखो यहां पर इसके नीचे 1 है और यहां पर क्या है P sqaire है तो बड़ी value क्या है हमारे पास P sqaire तो बड़ी value हमने क्या कर दिए LCM ले ली अब आप देखें इसको यहां multiply कर ले और इस string को यहां multiply कर ले 1 multiply Q sqaire से होगा तो Q sqaire as a desire जाएगा और P square क्या हो जाएगा Y के साथ multiply हो जाएगा तो P square Y हो जाएगा अब आफ देखो P square क्या हो गया Y के साथ multiply हो गया P square Y बन गया इक्वल टू 0 upon में जो P square है यहां पर divide हो रहे हमने LCM भी ले लिया अब इसके काम खतम हुआ तो हम क्या करेंगे इसको यहां divide हो रहे 0 के साथ multiply कर लेंगे और 0 के साथ multiply होने के बाद यह क्या हो जाएगा यह खुद भी 0 बन जाएगा यानि 0 से कोई भी value divide या multiply होती है तो वो 0 बन जाती है अब आते हैं मैं आपको reason देता हूँ कि मैंने equation number 1 को consider क्यों नहीं किया उसके ओपर square था अब देखें आपके पास जब भी किसी भी equation में square आते है तो आप square वाल equation क्यों नहीं लोगे उसकी खास वज़ा है आप देखें सबसे पहले मैंने क्या किया equation जो मेरे पास पहली मुझूद थी मैंने लिखी a square plus y equal to 0 अब देखो मुझे क्या करना होता है a को अलग करना होता है तो a square यहीं मुझूद है plus का y है equal के वहाँ चला जाएगा तो minus का y बन जाएगा चलो यह भी कोई बड़ी बात नहीं है अब square square को अठाने के लिए root हमारे पास मुझूद है हमने क्या क्या root apply कर दिया root और square कर जाएगे हमारे पास क्या बज़ गया a लेकिन आप left and right and side पर देखे तो minus y का भी क्या हो जाएगा root हो जाएगा minus y जब root के अंदर होगा तो root के अंदर जब भी minus होता है न negative number यानि वो चोटा number होता है minus minor number होता है जो चोटा number होता है इस वज़ा से हमारे पास root से जब यह निकलता है कोई भी value root से निकलेगी तो उसके साथ क्या लग जाएगा iota ज़ा से ही मैंने equation number 1 को नहीं लिया क्योंकि equation number 1 में क्या है square square को आठाने के लिए root है हमारे पास root apply कर लेते लेकिन reason यह यह कि हमारे पास एक और चीज़ आ जाती है वह है iota equation number 1 का part 5 है हमारे पास a square plus b square equal to 0 इसको मैंने equation number 1 का नाम दे दिया a minus b equal to c इसको मैंने equation number 2 का नाम दे दिया अभी मैंने आपको चोटे सवाल के बाद reason बताया कि हम square वाली value भी नहीं लेंगे और देखेंगे अगर कोई value single है तो पहले उसको लेने की कोशिश करेंगे उसकी equation को simplify करेंगे वहाँ से a की value find out करेंगे और अगर हमारे पास कोई single नहीं बच्टी तो हम square वाली value भी नहीं लेंगे तो हमने क्या कर लिए यहाँ पर मिली का from equation number two equation two ज्यादा easy यह single है square भी मौजूद नहीं है तो equation two के है मेरे पास a minus b equal to c अब a मुझे find out करना है तो minus का b है equal के इस तरफ चले जाएगा तो क्या हो जाएगा plus का b आप देख रहे हो minus का b था plus का b put equation number three in equation number one जायर बाते में equation number three कहां से बना चुका हो equation number two से तो अब put कहा करूँगा मैं इसको equation number one में तो equation one क्या है मेरे पास a square plus b square equal to 0 तो a, a की value में क्या put करूँगा b plus c b plus c square plus b square equal to 0 और यही मेरी क्या है required equation है इसमें क्या नहीं है मुझूद कहीं भी ए मुझूद नहीं है यानि ए क्या हो गया है इलिमिनेट हो गया है अमीद है आप लोगो ये तमाम तर जो पार्ट्स है कुछ्टन नमबर वन के ये समझ में आ गया होंगे और इसकी खूब प्रेक्टिस करना और साथ इसाथ ये भी देख ले कि आपको हर एक सवाल में हर एक सवाल में चप्टर नमबर 8 का नाम ही इलिमिनेशन है अमने इस पे वेलियो को इलिमिनेट करना होगा ठीक है और अलग-अलग मेतड दिये होंगे यानि अगर सब्टिटूशन मेतड है तो सब्टिटूशन मेतड आप सीख चूके हो कि सब्टिटूशन मेतड का मतलब है किसी भी एक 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 एकवेशन से वेलियो निकालना और किसी दूसरी एकवेशन में उस वेलियो को क्या कर देना पुट कर देना ये सेप्रिट्रिशन मेतड के राता है आगे बहुत सारे मेतड्स होंगे जो मैं आपके साथ डिसकस करूँगा इंशाला उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को ये वीडियो समझ में आ गई होगे अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं टैंक यू